एक गाओं में एक गरीब आदमी रहता था। उसके घर में उसकी पत्नी और उसकी एक बेटी और एक छोटा बेटा था। उसकी पत्नी दूसरों के घर में काम करके अपने परिवार का खर्श चलाती थी। उसका पत्ती जिसका नाम रामू था। रामू दिन भर नसे में डूबा रहता और दूसरों के साथ अपना समय बरबाद किया करता। कहीं इधर तास के पत्ते खेलता तो कहीं उधर लोगों के दरवाजे पर बैठकर गपसप मारा करता। अपने परिवार का ख्याल उसे बिलकुल भी नहीं था। ऐसा लगता था कि उसकी माता पिता ने उसकी साधी करा कर गलती कर दी थी। बिचारी उसकी पत्नी दिन रात क काम कर अपने बच्चों का पेट पालती थी। यदि उसकी पत्नी एक भी दिन काम पर न जाये तो उसकी बच्चे भूखे रह जाते थे। इसलिए उसकी पत्नी प्रतेक दिन दूसरों के घर काम करती थी। लेकिन रामों को इन सब बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता उसे बस अपना समय बरबाद करके हसी मजाक और पत्ते खिरने में बहुत मजा आता था। साम को सराब पी कर घर आकर जोर जोर से अपनी पत्नी पर चिलाता। कई बार उसने अपनी पत्नी को मारा भी लेकिन अब उसकी पत्नी करे भी तो क्या करे। वह तो अपने बच्चो को छोड़ कर कहीं जा भी नहीं सकती थी रामो को जो कोई भी समझाता था रामो कुछ काम किया करो अपने परिवार का खर्श तो उठाओ तुम्हारे दो बच्चे हैं तुम्हारी पत्नी है उनकी देखभाल करो ऐसे अपना समय क्यों बरबाद करते हो रामो उसके उपर बिगड़ जाता और कहता तुम्हें इससे क्या लेना देना मैं कुछ भी करो यह मेरा जीवन है मैं तुम्हारे घर में खाता हूँ क्या इसके कारण कोई भी गाओं का सदस्य उससे इस दिसे में बात ही निकरता था वा सुबा खाकर निकर जाता और रात में सराब भी कराता और अपनी बीबी के उपर गुसा करता ऐसा ही कुछ दिनों तक चलता रहा कुछ दिनों के बाद संसार में एक ऐसी बिमारी ने जनम लिया जो मानो जाती के लिए अत्यदी खतरनाक थी चारो तरफ उस बिमारी का कहर था आप सब जानते होंगे कि मैं कुरोना वाइरिस की बात कर रही हूँ जब सरकार द्वारा लॉक डाउन लगाया दिया गया तब चारो तरफ लोगों का एक दूसरे के हाँ आना जाना बंद हो गया था सारे कार, सारी फैक्टरियां, सारी गाड़ियां इत्यादी बंद हो गय थे अब रामू का परिवार भूखा मरने लगा था क्योंकि उसकी पत्मी जो रोज कमाने जाती थी वह अब किसी के घर इसी कारण नहीं जा पाती थी कि कहीं इस बिमारी की वज़ा मैं न हो जाऊं लोग उसे अब काम पर बुलाना बंद कर दिये थे उसके परिवार में अनाज का एक दाना भी नहीं था ना उसके घर में कुछ पैसे थे अब वह क्या करता, उसका छोटा बेटा भी बिमार हो गया उसके बच्चे की तवियत ज़्यादा खराब हो गए थी तब रामो को समझ आया कि अपने परिवार पर ध्यान देना चाहिए उसने बच्चे को अस्पिताल ले जाने की सोचा परन्तु उसके पास पैसे नहीं थे वह गाउवालों से पैसे मांगने गया गाउवालों ने कहा पहले कहने पर तो हम लोगों को ही जली कटी सुना देते थे अब इस लोकडाउन में हमारे पास कहां से पैसा आए यही कहकर वो लोटा देते थे रामो अत्यधिक परिसान था अब करे भी तो क्या करे वह चाहकर भी कुछ ने कर सकता था एक पूरा दिन बीट गया उसके बेटे की तवियत और भी ज़्यादा खराब हो गई तभी किसी तरह उसकी पत्नी ने जहां काम करती थी वहाँ से कुछ पैसा जुटा कर लाई और अब रामू अपने बच्चे को होस्पीटर ले जाने की तयारी की रामू अपने बच्चे को लेकर गाओं के बाहर एक असपटाल पहुचा रामू दोडता हुआ डाक्टर के पास गया उसने कहा मेरे बच्चे को बचा लीजिये डॉक्टर साहब ने सारे इंस्ट्रूमेंट लगा कर चेक किया लेकिन उसका बेटा तो मर चुका था डॉक्टर साहब ने यह बत रामू से कहा यदि तुम अपने बच्चे को 10-15 घंटे पहले ले आते तो मैं तुम्हारे बच्चे को बचा लेता मुझे बहुत दुकी होकर कहना पड़ रहा है कि मैं तुम्हारे बच्चे को नहीं बचा सका रामू के पैरो तले जमीन ही किसक गई और वह रोने लगा और कहने लगा यह सब मेरी ही गलती है मैंने जीवन में कुछ नहीं किया सिर्फ अपने समय को बरबाद किया है यदि आज मेरे पास पैसे होते तो मैं अपने बेटे को हॉस्पीटल जल्दी ला पाता और मेरा बेटा बच जाता मैंने अपने जीवन में समय को बहुत बरबाद किया है लेकिन आज मुझे समय की अहमियत पता चल गई है तो हमें इस कहानी से यह सिच्छा मिलती है कि हमें अपने समय को बरबार नहीं करना चाहिए उसका सदुपयोग करना चाहिए तभी हमें अपने जीवन में सफलता मिल सकती है इस कहानी में अगर रामू पहले से काम करता होता तो उसके पास पैसे होते और अपने बेटी का इलाज करा पाता मित्रों हमें हमेशा अपने समय का सदुपयोग करना चाहिए धन्यवाद